और दोस्तों, स्वागत आप सभी का हमारे YouTube channel Yojana online 4U पर। दोस्तों, आज फिर आपके सामने एक महत्वपूर्ण जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं। इस वीडियो में आपको बताएँगे कि आप कैसे विधवा पेंशन 2021 के तहत कैसे आप आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करते वक्त आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए उसकी पूरी जानकारी हम आपको यहाँ पे लाइव दिखाने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि आप भी अपने मोबाइल से आवेदन कर सकते हैं, पूरी जानकारी घर बैठे ही प्राप्त कर सकते हैं। और वह कैसे करेंगे हम आपको इस वीडियो के द्वारा स्टेप बाय स्टेप आपको बताएँगे। आपको वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखना है ताकि आपको अच्छे समझ में आ सके और आप भी इसका लाभ ले सके। तो दोस्तों, वीडियो अगर आपने लाइक नहीं कराया, वीडियो को लाइक करें, जितना हो सके शेयर करें दोस्तों, ताकि और भी इसका लाभ ले सके। और ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं हम आ गए हैं गूगल क्रोम ब्राउजर पे। हमें यहाँ पे टाइप कर देना है पेंशन। आपको पेंशन लिख करके यहाँ पे सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पॉपअप खुलकर आ जाएगा। जैसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, फर्स्ट नंबर पे आपको एक ऑफिशियल लिंक मिलेगा जो कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाया जाता है। दोस्तों, आपको यहीं पर ही क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने इनकी ऑफिशियल वेबसाइट निकल कर आ जाएंगी, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपको यहाँ पे तीनों पेंशनों के ऑप्शन दिए जाएंगे। दोस्तों, फर्स्ट नंबर पे ओल्ड एज पेंशन, नंबर दो पे यहाँ पे आप देख सकेंगे विधवा पेंशन और दिव्यांग पेंशन का ऑप्शन दिया गया है। दोस्तों, आप तीनों पेंशन के यहाँ से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं, पूरी जानकारी आप यहाँ से पा सकते हैं। दोस्तों, आपको करना क्या है हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। आपको जहाँ पर विधवा का ऑप्शन दिया गया है बीच में आपको यहाँ पे क्लिक कर देना। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज जो है वह ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा गया है निराश्रित महिला। निराश्रित महिला की जितनी भी जानकारी आप लेना चाहते हैं यहाँ से ले सकते हैं। दोस्तों, आप यहाँ पे देखेंगे कि योजना के विषय में आप यहाँ से क्लिक करके पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। आप ऑनलाइन का आवेदन यहाँ से कर सकते हैं दोस्तों। और आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे, अगर आप लिस्ट देखना चाहते हैं तो आप यहाँ से पूरी लिस्ट भी देख सकते हैं। पेंशन सूची में आपको यहाँ पे दिया गया है, फर्स्ट नंबर पे आप देख सकते हैं जहाँ पर 2020-21 लिखा हुआ है, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ से आप अपनी पूरी लिस्ट देख सकते हैं, पेंशन देख सकते हैं। तो दोस्तों, आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, यहाँ से आपको यहाँ पे क्लिक करना है ऑनलाइन आवेदन करे पे। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे। फर्स्ट नंबर पे दिया गया है न्यू एंट्री फॉर्म, नंबर दो पे दिया गया है यहाँ पे एडिट फॉर्म, और नंबर तीन पे दिया गया है view form apply, sorry view apply form. और आप यहाँ पे देखेंगे मैनुअल, यूजर मैनुअल, यानी कि यहाँ से आप अपना देख सकते हैं क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट चाहिए। यहाँ पे आप अपना फॉर्म देख सकते हैं पूरा। अगर आप एडिटिंग करना चाहते हैं नंबर दो से आप क्लिक करके एडिटिंग कर सकते हैं। यहाँ से आप अपना ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको बता दें कि क्या क्या उसमें डॉक्यूमेंट चाहिए, पहले आपको यह पूरी खबर दे देते हैं। तो आपको करना क्या है, नंबर चार पे आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन होगा दोस्तों। जैसे कि यहाँ पे डाउनलोड होने का ऑप्शन आ रहा है, पीडीएफ के रूप में आपको यह डाउनलोड कर लेना है। तो आपको डाउनलोड करके हम दिखा देते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको एक फ़ोटो चाहिएगा जिसका साइज़ 20 के बी होना चाहिए और वह आपको जे पी ई जी में अपलोड करना होगा। नंबर दो पे आप देखेंगे यहाँ पे आपका जन्म प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, आयु प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए और जो उसका साइज़ है दोस्तों यहाँ पे सौ के बी का होना चाहिए और पी डी एफ के रूप में आपको वहाँ पे क्या करना होगा दोस्तों, अपलोड कर देना है। नीचे आप देखेंगे यहाँ पे दिया गया है आपका पहचान पत्र, वोटर कार्ड आईडी, आधार आईडी और राशन कार्ड आईडी आपके पास होना चाहिए। उनका साइज़ जो है सौ के बी का होना चाहिए और आपको यहाँ पे पीडीएफ के रूप में वह अपलोड कर देना है। सी पर आप देखेंगे नीचे यहाँ बैंक पासबुक आपके पास होनी चाहिए, उसका साइज़ सौ के बी और पीडीएफ के रूप में ही आपको अपलोड कर देनी है। दोस्तों आप नीचे देखेंगे लास्ट में डी पर आपके पास आपका आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, सौ के बी साइज होना चाहिए उसका और पीडीएफ के रूप में आपको अपलोड कर देना है। दोस्तों ये तो आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट चाहिए, अगर आपके पास यह डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप इस पेंशन के तहत आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों हम फिर से वापस चलते हैं जहाँ पे हमें ऑनलाइन आवेदन करना है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हम वापस आ चुके हैं और आपको करना क्या है, यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे ही जहाँ पे लिखा गया है न्यू एंट्री फॉर्म, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पे तीन पॉइंट्स दिए गए हैं, यानी कि ये इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे दोस्तों। इसके बारे में भी आपको बता देते हैं। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट नंबर पे ही यहाँ पे लिखा गया है कि जिस ऑप्शन के आगे रेड कलर का स्टार दिया गया है वह कंपलसरी भरना है। और नंबर दो पे आप यहाँ पे देखेंगे जो आप यहाँ पे फ़ोटो अपलोड करेंगे वह यहाँ पे मैक्सिमम जिसका साइज होना चाहिए वह बीस के बी का होना चाहिए। नंबर तीन पर आप लास्ट में देखेंगे यहाँ पे दोस्तों जो भी आपको डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पे अपलोड करेंगे वह पीडीएफ के रूप में ही अपलोड करना होगा और जो उसका साइज है दोस्तों वह 500 के बी का होना चाहिए, तभी आप यहाँ से अपलोड कर सकते हैं। आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आप देखेंगे दोस्तों आपको यहाँ पे अपना जनपद सेलेक्ट कर लेना है, तहसील आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है, आवेदन का आवेदक का नाम यहाँ पे आपको डाल देना है और उनके पिता का नाम आपको यहाँ पे डाल देना है। मकान संख्या आप यहाँ पे डाल देंगे।
दोस्तों ऊपर देखेंगे आप यहाँ से कहाँ के निवासी हैं, आप कहाँ निवास करते हैं, यहाँ पे आपको डाल देना है। आप थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे दोस्तों तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा अपनी गली नंबर जो है अपनी यहाँ पे डाल देंगे, पिन कोड आपको यहाँ पे डालना होगा, पूरा पता आप यहाँ पे अपना डाल देंगे। उसके उपरांत दोस्तों आपको करना क्या है, जो आपका फ़ोटो है वह पासपोर्ट साइज आपको यहाँ पे डाल देना है, अपलोड कर देना है, जो कि 20 के बी का होना चाहिए। किस श्रेणी से, यानी कि अपनी कैटेगरी, किस कैटेगरी से आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, जो भी कैटेगरी आपके पास है, जिस कैटेगरी से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देनी है। दोस्तों आपको अपनी श्रेणी यहाँ पे कैटेगरी लिख देनी है, अपनी आयु आपको यहाँ पे लिख देनी है। जन्म तिथि दोस्तों आप यहाँ पे लिखनी है, जन्म तिथि वही लिखनी है जो आपके आधार कार्ड पे दी गई है। दोस्तों नीचे आप देखेंगे यहाँ पे आपका आयु प्रमाण पत्र आपको यहाँ पे पेस्ट कर देना है, यानी कि अपलोड कर देना है। दोस्तों वह 500 के बी का होना चाहिए, तभी आप यहाँ पे अपलोड कर पाएंगे। आप नीचे देखेंगे आपका जो भी मोबाइल नंबर है वह आप यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर टाइप कर देंगे। दोस्तों स्टेप वन हमारा पूरा हो चुका है। अब स्टेप टू आता है यहाँ पे आपका बैंक का विवरण, यानी कि आपको यहाँ पे बैंक का पूरा बायोडाटा भरना होगा। आपका बैंक कौन सा है, आप अपना बैंक यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। किस ब्रांच से, किस शाखा से आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। आपकी खाता संख्या क्या है आपको यहाँ पे लिख देना है और पासबुक का जो फोटो है यहाँ पे आपको अपलोड कर देना है। दोस्तों नंबर दो स्टेप पूरा हो चुका है। अब आता है नंबर तीन, यहाँ पे आपको अपना आय विवरण भरना होगा। आपके परिवार की कुल वार्षिक आय कितनी है आप यहाँ पे वह डाल देंगे, लिख देंगे। तहसील द्वारा यहाँ पे आय प्रमाण पत्र की संख्या आपको यहाँ पे डाल देनी है। आपको यहाँ पे यह तहसील की जो आय प्रमाण पत्र बनवाया गया है, बनाया गया है, यहाँ पे अपलोड कर देना है। तो दोस्तों आप नीचे स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे अन्य महत्वपूर्ण विवरण भरना होगा, जैसे कि आपकी पति की मृत्यु किस दिनांक में हुई थी, किस तारीख में हुई थी, आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है, यानी कि आपको यहाँ पे डाल देनी है। और दोस्तों आपके पति का जो मृत्यु प्रमाण पत्र है उसका फोटो स्टेट आपको यहाँ पे अपलोड कर देनी है। तो दोस्तों उसके उपरांत आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे जो लिखा हुआ है पूरा प्रोसेस आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। उसके उपरांत आपको यहाँ पर राइट का यानी यहाँ पे क्लिक कर देना है। उसके उपरांत दोस्तों आपको यहाँ पे कैप्चर कोड दिखाई दे रहा होगा, यह कैप्चर कोड आपको यहाँ पे ब्लैंक बॉक्स में डाल देना है। उसके उपरांत आपको यह सर्च कर दे, सेव सॉरी सर्च सेव कर देना है। तो दोस्तों हमारा यह फॉर्म पूरा कंप्लीट हो चुका है। और दोस्तों अगर आप इसकी कुछ इसमें कुछ एडिटिंग करना चाहते हैं, कुछ बदलाव करना चाहते हैं तो आपको फिर से वापस जाना होगा। तो दोस्तों हम आपको फिर से वापस जाकर दिखा देते हैं।
तो दोस्तों हम वापस आ चुके हैं। अगर आप कुछ उसमें तब्दील करना चाहते हैं, एडिट करना चाहते हैं तो आपको नंबर दो पे यहाँ पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। एडिट शेप फॉर्म आपको यहाँ पे क्लिक करके एडिट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको यह जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों, और इसे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें जितना हो सके ताकि और भी इसके बारे में जानें और इसका लाभ ले। दोस्तों ऐसी महत्वपूर्ण जानकारी पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।